Welcome to Exam Vivechna. तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम होगा, आज NTA NET Hindi का एग्ज़ाम था और जो ये परीक्षा हुई थी दो शिफ्ट में हुई थी। एक सुबह हुई थी नौ से बारह के आसपास और दूसरी हुई थी तीन से छः के आसपास। तो परीक्षा का समय था तीन तीन घंटे का। तो जो मैं यहाँ पर सेकंड शिफ्ट के पेपर को लाया हूँ, तो जितने भी प्रश्न ये होंगे सभी स्मृति के आधार पर होंगे, प्रश्न आगे पीछे हो सकते हैं परंतु प्रश्न का जो मूल आधार वही होगा। तो आप प्रश्नों को समझ लेना क्या पूछा गया है और कैसा है, ठीक है। इसी के साथ वीडियो के अंत में आप ये भी बताइएगा कि आपको ये प्रश्नों का लेवल कैसा रहा सेकंड शिफ्ट का, ठीक है। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो जो यहाँ पर पहला प्रश्न पूछा गया था, गोदान उपन्यास के गांव कौन-कौन थे, तो इसी प्रकार का कुछ प्रश्न था। तो यहाँ पर जो गोदान उपन्यास के गांव होने थे, एक तो बेलारी था और दूसरा सेमरी था, ये आपको याद रखना है। इसी के साथ आपकी आगामी परीक्षा के लिए ये भी बता दूं कि जो गोदान उपन्यास है ये मुंशी प्रेमचंद का है, इसे भी याद रखिएगा। इसके पश्चात पूछा गया था, निम्न में से कौन सा इतिहास से संबंध रखने वाला विद्वान है। तो कुछ पाश्चात्य विद्वान थे जिनका संबंध इतिहास से था, उनके बारे में पूछा गया था। तो जो इतिहास से संबंध रखने वाले विद्वान थे ये थे हेरोडोटस। तो यहाँ पर ये सही विकल्प आ जाना था। अगला जो प्रश्न पूछा गया था, क्या भूलूं क्या याद करूं, जो ये आत्मकथा है बच्चन जी की, इसमें किस गांव का जिक्र किया गया है। तो यहाँ पर जो गांव का जिक्र मिलता है ललितपुर और लोहितपुर, ऐसा कुछ विकल्पों में दिया था। इन दो में से कोई एक होने की पूर्ण संभावना है, ये हो सकती हैं। अगला जो प्रश्न पूछा गया था, परिंदे कहानी के पात्र कौन-कौन से होंगे। तो जो कहानी है परिंदे, निर्मल वर्मा की कहानी है ये वाली, इसके जो पात्र होने थे मुखर्जी, डॉक्टर मुखर्जी और मिस्टर ह्यूबर्ट होने थे इसके पात्र। ये तो कंफर्म प्रश्न था, इसी के यही विकल्प होने थे। अगला प्रश्न था पाँच, लक्ष्मा किस कहानी की पात्र है। तो जो लक्ष्मा है ये बताना था किस कहानी की पात्र है ये, ये कहानी हो जानी थी कोसी का घटवार, तो ये सही विकल्प हो जाना था। अगला प्रश्न था, बीती विभावरी जागरी, ये जो जयशंकर प्रसाद की पंक्तियां हैं इनसे संबंधित एक प्रश्न पूछा गया था। उसके जो विकल्प में कुछ ऑप्शन थे तो वो स्मृति के आधार पर याद नहीं है, ये कुछ इस प्रकार का प्रश्न पूछा हुआ था। इसके पश्चात अगला प्रश्न था, निम्न में से कौन सी भाषा शामी परिवार में आती है, ऐसा कुछ प्रश्न था, या नहीं आती है, ऐसा कुछ प्रश्न था। तो विकल्प में अरबी, फारसी, हफ्शी या एक अन्य थी, वो मुझे याद नहीं आ रहा क्या बताया था। तो जहाँ तक मुझे लगता है हफ्शी इसमें नहीं आनी थी, बाकी देखिए आंसर की में क्या होगा।
अगला प्रश्न आया था उच्चारण स्थान वाला। उच्चारण स्थान से अभिप्राय था, पूछा गया था प कहाँ से उच्चारित होता है, तो ये ओष्ठ से होता है, त दंत्य से, च तालव्य से। तो इस प्रकार का ये प्रश्न पूछा गया था। आगे था असाध्य बीणा नामक जो कविता है, लंबी कविता, ये किस संग्रह में संकलित है? तो सबसे पहले तो आपको याद रखना है कि ये अज्ञेय जी की कविता हो जाएगी और किस काव्य संग्रह में संकलित होगी ये, तो ये हो जाएगी आंगन के पार द्वार नामक काव्य संग्रह में संकलित हो जाएगी। इसके पश्चात जो अगला प्रश्न पूछा गया था, शेखर के ऊपर कथन था, पूछा गया था कि शेखर का कथन कौन सा है। ये प्रश्न शायद मिलान वाला था, ठीक है ना, वहाँ पर शेखर का कथन भी था एक, उसे मिलान करना था बाकी विकल्पों के साथ। अगला प्रश्न था ग्यारह, शुक्ल ने देव की रचनाओं की संख्या कितनी मानी है, ये पूछा गया था। विकल्प में बाईस, तेईस इसके आसपास कुछ विकल्प दिए हुए थे। अगला प्रश्न था बारह, इसमें पूछा गया था बाणभट्ट की आत्मकथा उपन्यास के पात्र बताइए, कौन कौन से पात्र थे उनके बारे में पूछा गया था, पात्र के नाम बताने थे। फिलहाल पात्र उपलब्ध नहीं है। अगला प्रश्न था तेरह, प्रसाद के नाटकों का सही क्रम बताना था। तो जो प्रसाद जी के नाटक थे इनका सही क्रम होना था, सबसे पहले राज्यश्री आना था, उसके पश्चात अजातशत्रु, फिर सबसे अंत में ध्रुव स्वामिनी आना था। ध्रुव स्वामिनी के कारण आप इस प्रश्न को सही कर सकते थे। इसी तरह का प्रश्न एक था, प्रश्न संख्या चौदह, आषाढ़ का एक दिन, लहरों के राजहंस, आधे अधूरे और हनुष, हाँ शायद हनुष ही था, ये जो क्रमबद्ध तरीके से रखने थे। सबसे पहले आषाढ़ का दिन आना था उन्नीस सौ अट्ठावन, फिर लहरों के राजहंस उन्नीस सौ तिरसठ, फिर आधे अधूरे और सबसे अंत में हनुष आना था। अगला प्रश्न आया था पाश्चात्य काव्यशास्त्र से, जिसमें पाश्चात्य काव्यशास्त्र के ग्रंथों को क्रमबद्ध रखना था। तो सबसे पहले तो रिपब्लिक ही आना था, जिसने सबसे पहले रिपब्लिक किया है उसका ये प्रश्न सही हो जाएगा। फिर एक प्रश्न कॉलरिज के ग्रंथों के बारे में पूछा गया था कि निम्न में से कौन सा ग्रंथ कॉलरिज से संबंधित नहीं है, कुछ ऐसा प्रश्न था। तो वहाँ पर भी आपने देखना था कि कौन सा सही विकल्प हो जाना था। अगला जो प्रश्न था, अंधेर नगरी के पात्रों का मिलान करना था। तो अंधेर नगरी से शायद दो या तीन प्रश्न आए थे। हाँ, एक तो आया था डायरेक्ट कि अंधेर नगरी के पात्रों का मिलान कीजिए, तो और दूसरा था बहुत से विकल्प थे, उसमें से गोवर्धन दास था शायद, उसका मिलान करना था अंधेर नगरी से। इस तरह के दो या तीन प्रश्न आए थे। तो जो अंधेर नगरी के प्रमुख पात्र थे उन्हें देख लेते हैं, गोवर्धन दास और महंत, शायद गुरु भी था पर गुरु तो नहीं होगा, महंत होंगे गुरु के स्थान पर।
इसके पश्चात जो अठारहवां प्रश्न पूछा गया था, में नीर भरी दुख की बदली पंक्तियों का आशय पूछा गया था, इन पंक्तियों का क्या आशय है? तो यहाँ पर जो कुछ विकल्प मेरे पास थे ये हैं। इसमें रहस्यवाद है, स्त्री दुख से संबंधित ये पंक्तियाँ हैं, कुछ इसी तरह के विकल्प वहाँ पर दिए हुए थे। अगला जो है उन्नीस प्रश्न है, यहाँ पर जो सिद्ध साहित्य से संबंधित कुछ कवि थे उन्हें क्रमबद्ध रखना था। तो सबसे पहले लुईपा लुईपा आने थे, उसके पश्चात स्वयंभू, उसके पश्चात पुष्पदंत आने थे और सबसे अंत में हेमचंद्र। इसको आप इस प्रकार से भी सही कर सकते थे जी, जो हेमचंद्र है इनका संबंध बारहवीं शताब्दी से था, इस प्रकार से आप इसे सही कर सकते थे। फिर जो अगला प्रश्न था, कबीर कुत्ता राम का मुतिया मेरा नाम, इस प्रकार की कुछ पंक्तियां थी, उनका आशय पूछा था, क्या कबीर का इन पंक्तियों के माध्यम से क्या आशय है? तो जहाँ तक मुझे लगता था इसका संबंध होना था आत्मसमर्पण से। बाकी देखिए क्या विकल्प होने थे, विकल्प जब आएंगे पूरे प्रश्न तभी हमें पता चलेगा इसका क्या विकल्प था और क्या इसका उत्तर होगा। अगला जो प्रश्न था इक्कीस, शिवशंभू के चिट्ठे, ये जो शिवशंभू के चिट्ठे निबंध है इसका संबंध किस लॉर्ड कर्जन लॉर्ड से रहा है? तो इसका संबंध रहा था आपका लॉर्ड कर्जन से, जो अंग्रेज शासक थे। अगला प्रश्न देखिए, मैं अंधेर नगरी की बात कर रहा था, ये आया था कि जो अंधेर नगरी है ये किस विधा की रचना है? तो ये हो जानी थी प्रहसन विधा की रचना। तो देखिए अंधेर नगरी इस बार कितना महत्वपूर्ण हो गया था। फिर पूछा गया था प्रेमचंद की कहानियों को क्रम से रखिए। तो कुछ कहानियां इस प्रकार से थी, सबसे पहले पंच परमेश्वर, फिर प्रेरणा, फिर बूढ़ी काकी और फिर सवा सेर गेहूं। बाकी देखते हैं क्या होता है इसका सही उत्तर। यहाँ पर मैंने इस प्रकार से इन्हें क्रमबद्ध रखा है। फिर अगला प्रश्न था, निम्न में से कौन सा शब्द तद्भव नहीं होगा? तो यहाँ पर जो शब्द तद्भव नहीं होना था तो वो हो जाना था किसान, बाकी शब्द सभी तद्भव थे। अगला जो प्रश्न पूछा गया था यहाँ पर, नाखून क्यों बढ़ते हैं, ये जो निबंध है किस निबंध संग्रह में संकलित है? तो ये हो जाना था कल्पलता में। और ये निबंध किसका है? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का निबंध है ये। अगला प्रश्न था ये, ये छब्बीस, ईदगाह कहानी के पात्रों के बारे में बताना था। तो विकल्प में मोहम्मद और मोहसिन भी थे, तो ये दोनों ही पात्र ईदगाह कहानी के हो जाने थे। और ये कहानी प्रेमचंद जी की है, ईदगाह बहुत ही चर्चित कहानी है।
अगला जो प्रश्न था यहाँ पर सत्ताईस, इसमें पूछा गया था ईश्वर अंश अविनाशी, कुछ इस प्रकार की पंक्तियां हैं। ये पूछा गया था किस संप्रदाय से संबंधित पंक्तियां हैं ये वाली। अगला प्रश्न था अट्ठाईस, रामचंद्र शुक्ल ने चंदबरदाई के लिए क्या क्या कथन कहे हैं? तो कुछ एक कथन थे, जैसे कि ये हिंदी के प्रथम कवि या महाकवि थे, तो ये सही हो जाना था। इनके जो रासों के बारे में भी कुछ कहा था, तो इस प्रकार की अगर पंक्तियां होंगी तो ये कथन अवश्य सही होगा। अगला प्रश्न है उनतीस, धरती धरना अपना इस उपन्यास के बारे में पूछा गया था। ये उपन्यास पहले तो याद रखना है जगदीश चंद्र का उपन्यास हो जाएगा, और इसका विषय क्या है, ये जो पंजाब में दलित संप्रदाय से संबंधित उपन्यास था, इस तरह का कुछ इसका उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है तीस, चतुर्भुज दास के संबंध में असत्य कथन के बारे में पूछा गया था कि कौन सा कथन असत्य या सत्य है, ये कुछ क्या है पता नहीं दोस्तों, पर ये स्मृति के आधार पर है, मैंने इन्हें कहीं से संकलित किया है, तो आप थोड़ा खुद समझाइए क्या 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 प्रश्न पूछे हैं क्या नहीं। तो सबसे पहले तो ये आना था कि जो ये कुंभन दास के पुत्र थे, जो चतुर्भुज दास है कुंभन दास के पुत्र थे। हितजू को मंगल, ये भी इनकी रचना मानी जाती है चतुर्भुज दास की। इसके पश्चात जो प्रश्न पूछा गया था इकतीस, कवि प्रिया नंददास की रचना है या नहीं, इस प्रकार का प्रश्न था। तो जो कवि प्रिया है नंददास की रचना नहीं, केशवदास की रचना हो जाएगी, ये भी याद रखिएगा, ये भी महत्वपूर्ण है। अगला था अभिज्ञान का संबंध किससे है, तो विकल्प में कथानक, चरित्र, अभिनय इत्यादि दिए गए थे, तो इस प्रकार के कुछ प्रश्न पूछे गए थे। तो फिलहाल मुझे यही प्रश्न अभी तक उपलब्ध हो पाए हैं, बाकी के प्रश्न भी आपके समक्ष लाऊंगा। तो ठीक है, वीडियो को यहाँ पर समाप्त कर लेते हैं। आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहे, इसका बहुत बहुत धन्यवाद। और ये भी बताइएगा कि प्रश्न का लेवल आपको कैसा लगा, हार्ड था या नॉर्मल था। ठीक है, तो चलिए ठीक है, वीडियो को समाप्त कर देते हैं अब। धन्यवाद।